तो दोस्तों एंड भाई लोग, आप लोगों को फिर से एक बार मैं स्वागत करता हूँ एक और नए वीडियो पे। तो गाइस यहाँ पर देख सकते हैं हमारे पास ये ब्लू कलर का Poco M2 device है, ठीक है। तो गाइस आपके पास भी Poco M2 का कौन सा कलर वेरिएंट है एंड कौन सा वेरिएंट है वो मुझे नीचे कमेंट बॉक्स पर कमेंट करके ज़रूर बताना गाइस, ठीक है। तो गाइस आज का वीडियो आप लोग ले, जी हाँ दोस्तों, आप Poco M2 device users के लिए बहुत ज़्यादा यहाँ पर इंपॉर्टेंट एंड बहुत ज़्यादा हेल्पफुल होने वाला है। जी हाँ दोस्तों, आज के वीडियो में हम लोग बताएंगे कि Poco M2 पे जो miui 12.0.2.0 जो नेक्स्ट न्यू अपडेट है वो कब देखने को मिलेगा एंड यहाँ पर जो Poco M2 के लिए android 11 का जो अपडेट है स्टेबल अपडेट, वो इंडिया पे कब तक देखने को मिलेगा। तो वीडियो पर स्टे ट्यून्ड रहिए, बहुत ही छोटा वीडियो होने वाला है, एंड तक देखते रहिए। और उससे पहले हमारे चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब जरूर कर लेना और साथ ही साथ यहाँ पर एक बेल आइकन आएगा उसको भी ज़रूर ऑल पर प्रेस कर देना, क्योंकि ऐसे ही अमेजिंग वीडियो आपको हमारे यूट्यूब चैनल पे सबसे पहले मिलता रहता है, ठीक है। तो यहाँ पर Poco M2 users के लिए क्या नेक्स्ट अपडेट होगा और android 11 क्या होगा फुल डिस्कस करेंगे, तो वीडियो पर एंड तक बना रहिए और लाइक भी ज़रूर कर देना, आप लोग लाइक बहुत ज़्यादा बेटर करते हैं। तो चलिए यहाँ पर स्टार्ट करते हैं वीडियो को। तो दोस्तों यहाँ पर Poco M2 मेरे पास जो ये डिवाइस है ये सिक्स सिक्सटी फोर जी बी का वेरिएंट है। तो आपके पास कौन सा वेरिएंट है मुझे नीचे कमेंट बॉक्स पर कमेंट करके जरूर बताना। तो गाइस यहाँ पर देख सकते हैं यहाँ पर जो मेरा साइज, यहाँ पर जो अपडेट है अभी miui 12.0.1.0 stable यहाँ पर अपडेट चल रहा है जो Poco M2 के लिए इंडिया पे अभी जो जो लेटेस्ट अपडेट है, ठीक है। तो गाइस इसके बाद जो अपडेट आएगा वो मैं आपको हंड्रेड परसेंट श्योर के साथ बता रहा हूँ। Poco M2 पे जो नेक्स्ट अपडेट आएगा वो आएगा आपका I think miui 12.0.2.0, ठीक है। मैं हंड्रेड परसेंट श्योर के साथ बोल रहा हूँ क्योंकि ये अपडेट नेक्स्ट अपडेट होगा Poco M2 and Redmi 9 Prime के लिए। और गाइस यहाँ पर Redmi 9 Prime को शायद यहाँ पर सबसे पहले miui 12.0.2.0 update देखने को मिलेगा और उसके बाद यहाँ पर Poco M2 को miui 12.0.2.0 update यहाँ पर इंडिया पे देखने को मिलेगा। और गाइस अगर हम लोग डेट की बात करें तो और गाइस इसके बाद हम वीडियो पे लास्ट पे बताएंगे कि android 11 update कब तक यहाँ पर Poco M2 पे देखने को मिलेगा, ठीक है। और उससे पहले हम लोग बात कर लेते हैं कि कब तक ये जो 12.0.2.0 अपडेट है वो Poco M2 पे देखने को मिलेगा। तो गाइज यहाँ पर जो अपडेट है वो मार्च के अंदर ही आप लोगों को देखने को मिलेगा, ठीक है। मैं ये बहुत ही ज़्यादा श्योर होकर बोल रहा हूँ, ठीक है। आज तो मार्च का I think तीन तारीख है, तो आपको इस मार्च के अंदर ही, अभी बहुत सारे दिन बाकी हैं, इस मार्च मंथ के अंदर ही आपको यहाँ पर Redmi 9 Prime and Poco M2 पे miui 12.0.2.0 update देखने को मिल जाएगा, ठीक है। तो आज का वीडियो Poco M2 के लिए है, इसलिए मैं Poco M2 के लिए बोल रहा हूँ कि मार्च के अंदर देखने को मिलेगा। और गाइस इसके बाद हम बात करते हैं android 11 के रिगार्डिंग, ठीक है। तो गाइस android 11 में जब भी अपडेट आएगा I think ये अप्रैल के अंदर आ जाएगा, ठीक है। मार्च पे यहाँ पर 2.0 अपडेट मिलेगा और अप्रैल पे यहाँ पर आपको android 11 update मिलेगा आपके Poco M2 device पे। तो कन्फर्म डेट नहीं बता सकता, पर यहाँ पर एक्सपेक्टेड डेट के साथ बता रहा हूँ कि Xiaomi कब अपडेट देगा, और उससे भी पहले भी आ सकता है android 11, वो I think three point zero update के दौरान आएगा, ठीक है। तो गाइस हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर रखना, android 11 update जब भी Poco M2 device पर आएगा आपको हमारे यूट्यूब चैनल पर सबसे पहले यहाँ पर लेटेस्ट वीडियो देखने को मिल जाएगा। न्यू अपडेट आया है वो भी वीडियो आपको मिलेगा, या फिर android 11 update भी आता है वो भी आपको हमारे यूट्यूब चैनल पे वीडियो देखने को मिल जाएगा। और miui 12.5 के रिगार्डिंग भी न्यूज़ Poco M2 पे हमारे यूट्यूब चैनल पे सबसे पहले मिलता है। तो जैसे ये ब्लू कलर का डिवाइस है मुझे बहुत ही बढ़िया लगता है, इसलिए मेरे पास ये डिवाइस है। तो आपके पास कौन सा कलर है मुझे कमेंट करना बिल्कुल ही मत भूलेगा, और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, साथ ही साथ यहाँ पर बेल आइकन को ऑल पर प्रेस कर देना। इतना सा इन्फॉर्मेशन आप लोग आज के वीडियो में देना था। तो यार आज के लिए बस इतना ही वीडियो पे।